मंदिर का शुद्धिकरण हुआ, सीढ़ियों पर गोमूत्र छिड़का गया, बेलूपत्र और पुष्प भी चढ़ाए गए, हर हर महादेव के नारे लगे। बारह ज्योतिर्लिंगों में से एक नासिक के trimbakeshwar jyotirlinga में तेरह मई को जो कुछ हुआ था, यह उसी एक्शन का रिएक्शन था। तेरह मई को जिस गेट से कुछ मुसलमानों ने जबरन घुसने की कोशिश की थी, उसी गेट पर शुद्धिकरण हुआ। भक्तों की भारी भीड़ ने हर हर महादेव का उद्घोष भी किया। मंत्रों के बीच विधि विधान से देवों के देव महादेव के दरबार की शुद्धि हुई। इस शुद्धिकरण में गोमूत्र, समुद्र का जल और गंगा सहित पांच नदियों का पानी, श्रीफल, बिल्वपत्र, फूल और कुशावर्त तीर्थ के जल का प्रयोग भी किया गया। इस बीच महादेव के भक्तों ने चेतावनी भी दी कि भविष्य में कोई भी ऐसा दुस्साहस न करे। मंदिर में हरी चादर चढ़ाने को लेकर अफवाहों का बाजार गर्म है। जबरन शिवलिंग पर मजार वाली चादर चढ़ाने को लेकर कई थ्योरी सामने आ रही हैं। सोशल मीडिया से सड़क तक कई तरह की चर्चा है। दोनों पक्षों की अपनी अपनी दलीलें हैं। इन सब के बीच जनता की अपनी राय है। हिंदुओं का कहना है कि हरी चादर चढ़ाने की कोशिश एक साजिश का हिस्सा है और यदि साजिश नहीं थी तो मंदिर के बाहर से वीडियो क्यों बनाया? मंदिर के सुरक्षा गार्ड्स के रोकने के बावजूद अंदर घुसने की कोशिश क्यों की गई? और जब मंदिर के बाहर गैर हिंदू के प्रवेश को वर्जित बताने वाला बोर्ड लगा हुआ है तो फिर नियम को क्यों तोड़ा गया? trimbakeshwar mandir में जिन चार लोगों ने जबरन अंदर घुसने की कोशिश की थी, उनकी पहचान अकील यूसुफ सैयद, सलमान अकील सैयद, मतीन राजू सैयद और सलीम बख्शू सैयद। इन चारों आरोपी और मुस्लिम समाज का कहना है कि यह सालों पुरानी रिवायत है। इस रिवायत के मुताबिक गेट के बाहर से धूनी और लोबान दिखाते थे। इसी वजह से मंदिर में हिंदुओं ने शुद्धिकरण किया। इतना ही नहीं, त्र्यंबकेश्वर देवस्थानम ट्रस्ट ने पुलिस में जो शिकायत की है, उसमें भी जबरन अंदर घुसने का जिक्र किया है। बहरहाल इसे लेकर घमासान मचा हुआ है। हिंदू इसे एक बड़ी साजिश का छोटा सा ट्रेलर बता रहे हैं। अब यह संयोग है या प्रयोग, यह तो आने वाला समय ही बताएगा।